आप देख रहे हैं समाचार एजिंस एफ इंडिया में साइनिंग नियून 25 अगस्त 2024 रविवार को हलशष्टी वरत किया जाएगा हिंदू पंचांग के अनुसार भादरपद मास के कृष्ण पक्ष की पश्टी तिथी को भगवान कृष्ण के बड़े भाई श्री बलराम जी का जन्म हुआ था उन्ही के नाम पर इस वरत को हलशष्टी पड़ा इस वरत को ललही छट, हलशष्ट, हरचट वर रांदन छट आदी नामों से जाना जाता है धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यह वरत संतान प्राप्ती वर संतान की लंबी आयू के लिए किया जाता है इस वरत में हलकी भी पूजा की जाती है वही कुछ विद्वानों का मत है कि हरचट या हलशष्ट वरत भादरपद मास के कृष्ण पक्ष की शष्टी तिथी को रखा जाता है कुछ जगों पर इस वरत को ललही छट या हल शष्टी के नाम से भी जानते है इस साल हरचट वरत 25 अगस्त 2024 रविवार को है यह वरत भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी को समर्पित है मान्यता है कि इस दिन ही बलराम जी का जन्म हुआ था मान्यता है कि इस वरत को करने से बलराम जी का आशीरवाद प्राप्त होता है यह वरत संतान की लंबी आयूवख खुशाली के लिए किया जाता है कहा जाता है कि भगवान के आशिरवाद से निसंतान दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति होती है हल्शष्ठी व्रत का महत्व के बारे में कहा गया है कि इस व्रत को विधी विधान से करने से संतान के जीवन में चल रहे सभी दुखदर्द होते हैं और जीवन में सुक्समृद्धी आती है मान्यता है कि इस वरत के प्रभाव से संतान को लंबी आयू की प्राप्ती होती है हलशष्ठी वरत नियमों में बताया गया है कि हर चट के दिन वरती महिलाएं महुआ की दातुन वह महुआ खाने का विधान करती है हलशष्ठी वरत पूजा महुआ के संबंध में विधानों का मत है कि शष्ठी तिथी 24 अगस्ट 2024 को सुबह 7 बजकर 51 मिनट से प्रारंब होगी और 25 अगस्ट 2024 को सुबह 5 बजकर 30 मिनट पर समाप्त होगी हरचट वरत पूजन का सुबह का समय 7 बजकर 31 मिनट सुबह से 9 बजकर 8 मिनट तक रहेगा हरचट वरत में क्या खाना चाहिए इस प्रश्ण के जवाब में विधवानों का मत है कि हरचट वरत में गाय के दूद से बनी चीजों या हल चले खेट से पैदा हुई कोई चीज नहीं खाई जाती है इस वरत में तालाब में पैदा हुई चीजे ही खाई जाती है वहीं हलशिष्टी वरत में क्या नहीं करना चाहिए के संबंध में कहा गया है कि हरचट वरत में हल चले भूमी पर नहीं चलना चाहिए तामसिक भोजन जैसे प्याज व लहसुनादी का सेवन नहीं करना चाहिए इस वरत में गाई के दूद, दही अगी का प्रयोग नहीं करना चाहिए इस दिन वरती महिलाएं हल से जोती गई फसल की कोई चीज नहीं खाती है नहीं जमीन में उगाई हुई चीज खाई जाती है बलराम जी का शस्त्र हल माना गया है इसलिए हल से जोती गई चीजों का प्रयोग वर्जित माना गया है इस वरत में तालाब में उगाई गई चीजे खाई जाती है जाने हल शष्ठी वरत में वरती महिलाएं किन बातों का रखें ध्यान हलशश्टी वरत के दिन महिलाएं भूलकर भी हल से जोती गई धर्ती पर न चलें हल चले अन्न, फल या साग सबजी का सेवन न करें इस दिन तामसिक भोजन जैसे प्याज, लहसुन का प्रयोग भूलकर नहीं करना चाहिए इस वरत में गाई के दूद, दही वगी के प्रयोग की मना ही होती है इस दिन बड़ों का अनादर नहीं करना चाहिए आईए जानते हैं हल शश्टी पूजन विधी के बारे में इस दिन महिलाएं महुआ पेड की डाली का दातून, सनान कर वरत रखती है इस दिन बड़ों की महिलाएं कोई अनाज नहीं खाती है सामने एक चौकी या पाटे पर गौरी गनेश, कलश रखकर हल शश्टी देवी की मूर्ती या प्रतिमा की पूजा करते है इस पूजन की सामगरी में बिना हल जुते हुए जमीन से उगा हुआ धान का चावल, महुआ के पत्ते, धान की लाई, भेंस का दूद, दही वगी आदी रखते है बच्चों के खिलोने जैसे भौरा, बाटी आदी भी रखा जाता है इस दिन महिलाएं अपने आंगने में जहरबेरी, पलाश और कांसी की टेहनी लगा कर पूजा करती है छट माता का फोटो लगा कर उनको साथ अनाजों को मिला कर बनाया बुआ सतंजा और दही तिन्नी के चावल से भोग लगाया जाता है इसके बाद व्रत कथा सुनी या पढ़ी जाती है जियोतिशाचारियों के अनुसार महिलाएं और युवतियां पूरे दिन उपवास रखती है शाम को दुबारा नहाती है और नए कपड़े पहनती है मंदिर जाती है वहाँ भजन करती है चंदन घिसकर्टी का लगाती है कुछ लोग लक्षमी जी और और गनेश जी की पूजा करते है कुछ अपने इश्ट की भगवान को कुमकुम और चंदन से तिलक करके अक्ष़त अर्पित करते है सिक्का, फूल, फल, सुपारी चड़ाते है दीपक अगर बट्टी जलाते है फिर हाथ में चंदन लेते है कुछ लोग चंदन मुंग में रखते है इसके बाद उप छट वर्त की कहानी सुनते है और गनेश जी की कहानी सुनते है इसके बाद पानी भी नहीं पीते जब तक चंद न दिख जाए इसके अलावा बैट से नहीं है खड़े रहते है चांद दिखने पर चांद को अर्ध्य दिया जाता है स्त्रियां इस दिन पूरे दिन का उपवास रखती है शाम को दुबारा सनान कर स्वच और नए कपड़े पहनती है कुछ लोग लक्ष्मी जी और और गनेश जी की पूजा करते है और कुछ अपने इश्ट की चंदन घिसकर भगवान को चंदन से तिलक करके अक्षा तरफित करते है सिक्का, फूल, फल, सुपारी चड़ाते है दीपक, अगर बत्ती जलाते है फिर हाथ में चंदन लेते है कुछ लोग चंदन मुंग में भी रखते है इसके बाद उबचट वरत और गनेश जी की कहानी संते है मंदिर जाकर भजन करती है इसके बाद वरती जब तक चंदरमा जीन दिख जाए जल भी ग्रहन नहीं करती और नाही नीचे बैठती है उबचट के वरत का नियम है कि जब तक चांद नहीं दिखेगा तब तक महिलाओं को खड़े रहना पड़ता है वहीं कुछ जानकारों का कहना है कि हर चट वरत की पूजा दो फर में करना शुब माना जाता है इस दिन महिलाएं सुबह 11 बजे से दो फर एक बजे तक पूजा कर सकती है इस पूजा के लिए पूजन सामगरी में कुमकुम, चावल, चंदन, सुपारी, पान, कपूर, फल, सिक्का, सफेद फूल, अगरबत्ती, दीप के भेंस का दूद, घी, दही और गोबर, महुए का फल, फूल और पत्ते, जवार की धानी, एपन, मिर्टी के छोटे कुलहर, देवली छेवली, तालाब में उगा हुआ चावल, भुना हुआ चना, घी में भुना हुआ महुआ, लाल चंदन, मिर्टी का दीपक, साथ प्रकार के अनाज, धान का लाजा, हल्दी, नया वस्त्र, जनेव और कुश, मुख्य रूप से शामिल हैं, उप छट वरत कथा इस किसी गाव में एक साहुकार और इसकी पत्नी रहते थे, साहुकार की पत्नी रजसवला होने पर भी सभी प्रकार के काम कर लेती थी, रसोई में जाना, पानी भरना, खाना बनाना, सब जगह हाथ लगा देती थी, उनके एक पुत्र था, पुत्र की शादी के बाद साहुकार और उसकी पत्नी की मृत्यू हो गई अगले जन्म में साहुकार एक बैल के रूप में और उसकी पत्नी कुतिया बनी ये दोनों अपने पुत्र के यहां ही थे बैल से खेतों में हल जुदाया जाता था और कुतिया घर की रख्वाली करती थी श्राद के दिन पुत्र ने बहुत से पक्वान बनवाए खीर भी बन रही थी अचानक कहीं से एक चील जिसके मुंग में एक मरा हुआ सांप था उरती हुई वहां आई वो सांप चील के मुंग से छूट कर खीर में गिर गया कुतिया ने यह देख लिया उसने सोचा इस खीर को खाने से कई लोग मर सकते है उसने खीर में मुंग अड़ा दिया ताकि उस खीर को लोग न खाए पुत्र की पत्मी ने कुतिया को खीर में मुंग अड़ाते हुए देखा तो गुस्से में एक मोटे डंडे से उसकी पीट पर मारा तेज चोट की वज़ से कुतिया की पीट की हड़ी तूट गई उसे बहुत दर्द हो रहा था रात को वह बैल से बात कर रही थी उसने कहा तुम्हारे लिए श्राद हुआ तुमने पेट भर भूजन किया होगा मुझे तो खाना भी नहीं मिला, मार पड़ी सो अलग बैल ने कहा दरी मुझे भी भूजन नहीं मिला, दिन भर खेट पर ही काम करता रहा ये सब बाते बहु ने सुन ली और उसने अपने पती को बताया उसने एक पंडित को बुला कर इस घटना का जिक्र किया पंडित में अपनी जियोतिश विद्या से पता करके बताया की कुटिया उसकी मा और बैल उसके पिता है उनको ऐसी योनी मिलने का कारण मा द्वारा रजस्वला होने पर भी सब जगह हात लगाना, खाना बनाना, पानी भरना था उसे बड़ा दुख हुआ और माता पिता के उध्धार का उपाई पूछा पंडित ने बताया यदि उसकी कुमवारी कन्या भादरपत त्रिश्न पक्ष की शष्टी यानी उपछट का वरत करे शाम को नहा कर पूजा करे उसके बाद बैठे नहीं चांद निकलने पर अर्धि दे अर्धि देने पर जो पानी गिरे वह बैल और कुटिया को छुए तो उनका मोक्ष हो जाएगा जैसा पंडित ने बताया था कन्या ने उपछट का वरत किया पूजा की चांद निकलने पर चांद को अर्धि दिया अर्ध्य का पानी जमीन पर गिर कर बहते हुए बैल और खुतिया पर गिरे ऐसी जवस्था की पानी उन पर गिरने से दोनों को मोक्ष प्राप्थ हुआ और उन्हें इस योनी से छिपकारा मिल गया ये उप छट माता जैसे इनका किया वैसे सभी का उध्धार करना कहानी लिखने वाले और पढ़ने वाले का भला करना इस माह में अगर आप भगवान बलराम जी का समरण करते हैं तो आप कमेंट बाक्स में जै बल्दाओ लिखना न भूलिए यहां बताये गए उपाय, लाब, सला और कथनादी सिर्फ मान्यता और जानकारियों पर आधारत हैं यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी मान्यता या जानकारी की समाचार एजनसी ओफ इंडिया के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है यहां दी गई जानकारी में नहित जानकारी विभिन माध्यमों, जयोतिशियों, पंचांग, प्रवचनों, मान्यताओं, धर्मगरंथों, दंतक्खाओं, किमवदंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनुरोध है कि लेक को अंतिम सत्य अत्वादावा न माने एवं अपने विवेक का उप्योग करें समाचार एजनसी ओफ इंडिया पूरी तरह से अंध विश्वास के खिलाफ है किसी भी जानकारी या माननेता को अमल में लाने से पहले संबंदित विशेशग्य से सलाह ले क्याँ के जानुय से सलाह ल 주 थादोства विप जानाँ कार एव भी डित्सम्रों कि लोग धने स्रमा झाला जानाँ का बाला याने से संब्हातं का अंब Concept झाल